एक दिन पप्पू की बीवी कुवे में गिर गई पप्पू बैठ कर रोने लगा तभी अचानक कुवे से देवता बाहर निकले पप्पू ने उनको साल बात बताई देवता बोले दो मिनट रुको खुवे में गए और कैटरीना क्यास को लेकर हाजिर हुए पप्पू को कुलाडी वाली कहानी याद आ गई उसने तुरंत कैटरीना का हाथ पकड़ा और बोला हां जी यही है देवता बोले हराम खोथ बेमानी करता है आदमी बोला नहीं माराज बेमानी नहीं कर रहा अभी आ कैटरीना को लेकर आए हैं मैं मना कर देता तो अगली बार नहा ककड को लेकर आते फिर मेरी वाली को लेकर आते और आखरी नहीं खुश होकर तीनों सौप देते मेरी खुद की वाली ही तो पड़ोसियों के घर गुंकी रहती है तीनों को कैसे संभाल पाता दो महिलाएं बात कर रही थी पहली बोली बहुत साल पहले एक बाबा ने कहा था कि भगवान तुझे इतना देगा कि संभाला नहीं जाएगा दूसरी महिला तो क्या हुआ पहली महिला अब पता चला वो वजन की बात कर रहा था दोस्तों कभी कभी तो लगता है ये दोलत ये शोहरत तमाम एशो अराम त्याग कर सन्यास ले लो फिर ख्याल आता है पहले ये सम बिले तो सही